Hello students and welcome to Roshi's Education Point. आज हम पढ़ेंगे आपकी आशा, जो कि हिंदी वन की आपकी बुक है, class three chapter five. Name of the chapter is प्रोफेसर चिंतामणि नगेशा रामाचंद्र राव। क्या है पाठ का नाम? प्रोफेसर चिंतामणि नगेशा रामाचंद्र राव। तो देखते हैं इस पाठ में क्या है। प्रोफेसर चिंतामणि नगेशा रामाचंद्र राव सी एन आर राव के नाम से प्रसिद्ध हैं। अब इनका इतना बड़ा नाम था तो इस वजह से इनको शॉर्ट में सब सी एन आर राव के नाम से जानते थे। वे हमारे देश के महान वैज्ञानिक हैं। तो ये सी एन आर राव कौन है? ये एक वैज्ञानिक हैं। अभी हाल में भारत सरकार ने उन्हें देश का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया है। जो भारत रत्न होता है ये एक बहुत बड़ा सम्मान का अवार्ड होता है, जो कि इन्हें हाल ही में मिला है। प्रोफेसर सी एन राव का जीवन हमेशा कठिनाइयों से भरा रहा है। अब इनका जो जीवन था उसमें बहुत सी कठिनाइयाँ थी। उनका जन्म सन 1934 में कर्नाटक राज्य में की राजधानी बेंगलुरु में हुआ। तो इनका जन्म कहाँ हुआ है? कर्नाटक की जो राजधानी है बेंगलुरु, वहाँ पर इनका जन्म हुआ। उनकी माता का नाम हनुमंत नागेशा राव तथा पिता का नाम नागम्मा नागेशा राव था। ये उनके माता और पिता के नाम थे। उनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई। अब उनको प्रारंभ में घर पर ही पढ़ाया गया था, उनको स्कूल नहीं भेजा गया था। प्रारंभिक शिक्षा के बाद वे वासवनागुड़ी के आचार्य पाठशाला में पढ़ने चले गए थे। कहाँ पढ़ने चले गए थे? वासवनागुड़ी के आचार्य पाठशाला में। विज्ञान के प्रति उनकी रुचि इस विद्यालय में अध्ययन के बाद दौरान जगी। अब उनको कब पता चला कि उनको विज्ञान की तरफ बहुत रुचि है, तो उसे इन्हें इसी विद्यालय में ये चीज़ पता लगी थी। 1947 में वे उच्च विद्यालय की शिक्षा पूरी कर बेंगलुरु के केंद्रीय महाविद्यालय में पढ़ने चले गए थे। 1947 में क्या हुआ था? वो अपनी उच्च विद्यालय की पढ़ाई को पूरा करके फिर बेंगलुरु के एक केंद्रीय महाविद्यालय में उन्होंने अपना एडमिशन ले लिया था।
यहीं से उन्होंने 1951 में स्नातक की डिग्री प्राप्त करी। यहीं से उन्होंने महाविद्यालय से स्नातक की डिग्री प्राप्त करी थी। प्रोफेसर राव की रुचि विज्ञान के अध्ययन में थी, इसलिए वे विज्ञान में डिप्लोमा कोर्स करना चाहते थे, परंतु उनकी विद्वत्ता देखकर उनके एक शिक्षक ने उन्हें बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दाखिला लेने की सलाह दी। अब उनको तो सिर्फ विज्ञान के क्षेत्र में एक डिप्लोमा का कोर्स करना था, लेकिन इनके एक शिक्षक थे, तो शिक्षक ने बोला कि तुम्हें बनारस के हिंदू विश्वविद्यालय में दाखिला लेना चाहिए। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से उन्होंने रसायन शास्त्र में स्नातकोत्तर की डिग्री प्राप्त करी और अपनी शिक्षक की बात मानते हुए उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दाखिला ले लिया, यानी कि एडमिशन ले लिया, और वहाँ से इन्होंने स्नातकोत्तर की डिग्री प्राप्त कर ली। इसके बाद उन्होंने पुड्डू विश्वविद्यालय इंडियाना से पीएचडी कर ली। इन्होंने पीएचडी भी कर ली। उनका पहला रिसर्च पेपर 1954 में छपा था। इन्होंने जो पहली बार रिसर्च पेपर बनाया था वो 1954 में छपा गया था। 1959 में राव भारत लौटे और शिक्षण के क्षेत्र से जुड़ गए। ये जब भारत पहुँचे तो ये वापस से शिक्षण के क्षेत्र में, मतलब पढ़ाई के क्षेत्र में ही इन्होंने अपना योगदान देने का सोचा। 1962 में आईआईटी कानपुर में उन्होंने नौकरी, उन्हें नौकरी मिली और वह सीधे रसायन शास्त्र विभाग में विभागाध्यक्ष बन गए। तो ये क्या हुआ, इनको 1962 में नौकरी मिली और कहाँ मिली इनको? रसायन शास्त्र विभाग में। और ये डायरेक्टली क्या बने विभाग के? विभागाध्यक्ष बन गए। प्रोफेसर राव का नाम विज्ञान जगत में मटेरियल केमिस्ट्री के क्षेत्र में बड़ी इज्जत से लिया जाता है। इस क्षेत्र में उन्हें पाँच दशकों का अनुभव है। तो कहाँ पर इनका नाम बड़ी इज्जत से लिया जाता है? मटेरियल केमिस्ट्री के क्षेत्र में। और इनको कितने साल का अनुभव है? पाँच दशकों का। पाँच दशकों का मतलब पचास साल का इनको अनुभव है। प्रोफेसर राव अपने आप में इतने व्यस्त रहते हैं कि उन्होंने अपने कमरे से कंप्यूटर हटा दिया है।
अब ये इतने व्यस्त रहते हैं, इतने बिज़ी रहते हैं कि इनके पास कुछ भी करने का टाइम ही नहीं होता। इस वजह से इन्होंने अपने जो कमरा था उसमें से इन्होंने कंप्यूटर को भी हटा दिया। वे अपना ईमेल कभी चेक नहीं करते और मोबाइल का प्रयोग भी सिर्फ अपनी पत्नी से बात करने के लिए करते थे। अब आज के समय में तो सभी लोग ईमेल को चेक करते हैं, लेकिन इन्होंने कभी अपना ईमेल चेक नहीं करा और अपना मोबाइल फ़ोन भी सिर्फ किस काम में लेते थे? अपनी पत्नी से बात करने के लिए। उनके परिवार में पत्नी इंद्रमती राव के अलावा दो बच्चे, बेटा संजय और बेटी सुचित्रा है। इनके परिवार में टोटल तीन जने हैं। कौन-कौन? एक इनकी पत्नी, एक इनका बेटा और एक इनकी बेटी है। भारतीय शास्त्रीय संगीत में उनकी बहुत रुचि है। वे वीणा और सितार भी बजाते हैं। अब विज्ञान में तो इनकी रुचि है ही, इसके अलावा इनको गाना बजाना इसमें भी बहुत रुचि थी, तो इन्होंने वीणा और सितार बजाना भी सीख लिया था। उनका कहना है कि अपने देश की तरक्की के लिए विज्ञान में तरक्की बहुत ज़रूरी है। अब ये क्या मानते थे? तो ये मानते थे कि अगर आपको आपके देश की तरक्की करनी है, देश को तरक्की का मतलब उन्नति दिलानी है, तो आपको विज्ञान के क्षेत्र में ही तरक्की करने की ज़रूरत पड़ेगी। आज दुनिया में उन्हीं देशों का नाम और मान है जिन्होंने विज्ञान के क्षेत्र में तरक्की की है। इनका मानना था कि आज दुनिया भर में उन्हीं देशों को जाना जाता है जिन्होंने विज्ञान के क्षेत्र में कुछ ना कुछ तरक्की की है। राव चाहते हैं कि भारत विज्ञान के क्षेत्र में एक ताकत बने। राव चाहते क्या हैं कि भारत में विज्ञान भी सबसे अच्छा हो। उनकी कामना है कि भारत अगले 20 वर्षों में विज्ञान के क्षेत्र में दुनिया के प्रथम चार देशों में से एक हो। इनका हमेशा से एक ही सपना है कि आने वाले 20 सालों के अंदर ये कम से कम दुनिया के जो चार बड़े-बड़े देश हैं जहां माना जाता है कि विज्ञान ने बहुत तरक्की कर ली है, उन चार देशों में से एक देश हमारा भारत भी हो। ये इनकी सपना है। आज भी वे अपने प्रयोगशाला में घंटों प्रयोग करते रहते हैं और आज भी वो इसी उम्मीद में हैं कि एक ना एक दिन वो विज्ञान के क्षेत्र में कुछ तरक्की ज़रूर करेंगे। वो घंटों अपने प्रयोगशाला में ही रहते हैं। तो इस पाठ से हमें ये सीख मिली है, हमें वैज्ञानिकों के जीवन से प्रेरणा लेनी चाहिए। हमें उनसे बहुत सी कुछ चीज़ें हैं जो हम उनसे सीख सकते हैं और हमें सीखना भी चाहिए।
तो ये था आपका चैप्टर। अगर आपको कुछ भी समझ में अगर नहीं आया है इस चैप्टर में से, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएंगे। Thank you so much.